आज का जो लंच बॉक्स है मैं बच्चों के लिए बहुत सारी सब्जियों से बनाने वाली हूँ। टेस्टी है, साथ में हेल्दी भी है और फटाफट से बनने वाली रेसिपी है। आप चाहे इसे breakfast में बना सकते हो या अपना वज़न कम कर रहे हो तो शाम के डिनर में भी बना सकते हो। सुबह सुबह का शेड्यूल बहुत ही हेट्रिक होता है, चाहे हाउस वाइफ हो चाहे वर्किंग वुमेन हो। तो कोशिश की जाती है कि सुबह सुबह जो रेसिपी बनाने वाले हैं वो झटपट से बने और बच्चों के लिए हेल्दी भी हो, साथ में टेस्टी भी हो और फटाफट से बन जाए। क्योंकि बच्चे हैं ना अक्सर रोटी सब्जी खाने में बहुत आनाकानी करते हैं, तो चेंज रहता है, थोड़ा सा चेंज चाहिए होता है बच्चों को। तो चलिए एक रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने आधा जो लौकी है उसे छील के ग्रेट कर लिया है मोटे वाले ग्रेटर के साथ। यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल के इसे छोड़ देंगे मिक्स करके ढक कर के लिए। तब तक हम बाकी की सब्जियों को चॉप कर लेंगे। Hello everyone, by the way welcome to my another cooking blog. कैसे हैं आप सभी? तो वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक की देखिएगा। तो सबसे पहले हमने लौकी को ग्रेट करके नमक डाल के छोड़ दिया है। इसके बाद यहाँ पर मैं कुछ वेजिटेबल्स लेने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और दो मैंने कैरेट ली हैं और थोड़ा सा मैं बीट रूट लूँगी। ज़रूरी नहीं है कि जो वेजिटेबल्स मैं ले रही हूँ आप वही लो, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप लीजिएगा, जो भी आपको पसंद हो या आपके पास जो भी हो, आप कॉर्न मटर कुछ भी आप यहाँ पर ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पर इन सारी चीज़ों को चॉपर में चॉप कर लिया, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करेंगे। तो बीट रूट डालने से जो इसका कलर है ना वो बहुत ही अच्छा सा हो गया है सब्जियों का। तो बस इसके अंदर लौकी के अंदर हमने जो वेजिटेबल्स कट करी थी ना, ये सारी की सारी वेजिटेबल्स हम इन, इन्हें मिक्स कर लेंगे इसके अंदर और इसे भी ढक कर के लिए पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तो आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसमें थोड़ा सा और अच्छा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर मैंने अपने जो खलबट्टा है इसके अंदर थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा अदरक ले लिया है। आप चाहो तो ग्रीन चिली को भी इस तरह से कूट सकते हो, आप चाहो पेस्ट भी ले सकते हो, बट इस तरह से तुरंत कूट के जब हम खलबट्टे में बना कूट के जब इसमें डालते हैं ना किसी भी चीज़ के अंदर, तो इसका जो फ्लेवर होता है ना वो बहुत ही अच्छा आता है आ, मार्केट के जिंजर गार्लिक पेस्ट के कंपेयर। यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप के करीब ज्वार का आटा और वन फोर्थ कप बेसन का आटा लिया है। आप आटे अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी ले सकते हो, चावल का आटा भी आप यहाँ पर ले सकते हो, थोड़ा सूजी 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 मत लीजिएगा, चावल का आटा या गेहूँ का आटा आप यहाँ पर ले सकते हो। तो मुझे थोड़ा सा आटा यहाँ पर कम लगा तो मैंने थोड़ा सा दो टेबल स्पून के करीब और ज्वार का आटा ले लिया। आटा सिर्फ हम यहाँ पर बाइंडिंग के लिए डाल रहे हैं ताकि जो सब्जियाँ हमने चॉप की हैं इन्हें एक बाइंडिंग सा यहाँ पर मिल जाए। तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। पानी इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा क्योंकि जो सब्जियों का मॉइस्चर है उससे यहाँ पर पानी आ चुका है। अब यहाँ पर मैं कुछ मसाले ऐड करूँगी जिसमें मैंने नमक, थोड़ा सा धनिया, थोड़ी सी मिर्ची, थोड़ा सा सौंफ, अजवाइन लिया है, बिल्कुल थोड़ा सा इसे क्रश करके डालेंगे। अजवाइन लगभग वन फोर टी एस पी लिया है।
और वन फोर टी एस यहाँ पर निगेला हमने सीड्स लिया है। थोड़ा सा चाट मसाला डाला है जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा यहाँ पर कर सकते हो। मैंने थोड़े थोड़े कम ही ऐड किए हैं, मिर्ची वगैरह। आप अपने हिसाब से अगर आपको तीखा पसंद है तो तीखा आप यहाँ पर ले सकते हो। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है। तो इसके जो बैटर की कंसिस्टेंसी है ना, वो देखिए इस तरह की रहने वाली है। बहुत पतली इसकी कंसिस्टेंसी यहाँ पर नहीं बनती है। तो अब हमने यहाँ पर तवा रख दिया है एक और इसे ग्रीस कर लेंगे। ऑयल या घी किसी के साथ भी आप इसे ग्रीस कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा जल्दी है ना तो दो तवे एक साथ रखिए और बनाइए, फटाफट से बनते हैं। अब ये देखिए, इसको थोड़ा थोड़ा सा मैंने अपने स्पून में लेके तवे पर डाल दिया और इसे हल्के हल्के हाथों से इसे स्प्रेड कर देंगे। मतलब स्पून की हेल्प से ही इसे स्प्रेड कर देंगे। बैटर बहुत पतला नहीं बनता है। इसको सेकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। मैं इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे सेकूँगी क्योंकि सब्ज़ियाँ हैं, थोड़ी सी कुक होंगी तो थोड़ा सा टाइम जाता है। तो इसे ढककर हम इसे कुक करेंगे। मेरे साइड में दूसरे गैस पे भी बन रहे थे ताकि फटाफट से बने। और ये देखिए, एक साइड से सिक गया, मैं इसे इस तरह से पलट दूँगी और फिर ये दूसरी साइड से भी सिक जाएगा। ये देखिए, दूसरी साइड से भी सिक गया। आपको कितना कड़क वगैरह चाहिए उस हिसाब से यहाँ पर आप इसे ले सकते हो। तो देखिए, यहाँ पर मैंने ये एक सिक्का, इसे मैं इस तरह से जो जाली वाली रैक होती है ना, इस पर मैं रखती हूँ। प्लेट पे रखते हैं ना तो डायरेक्ट नीचे से वो फिर गीला गीला सा हो जाता है। तो इस तरह की रैक पे रखते हैं ना तो वो गीला गीला सा नहीं रहता है, मतलब बास नहीं आती है। तो ये देखिए, हमारे ये सारे के सारे चीले हैं ना बनकर तैयार हो चुके हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।